अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. Friends, आज की वीडियो में मैं आपके लिए mooli ka pratha की रेसिपी लेके आई हूँ, जो कि बहुत ही आसान है और बहुत जल्द बन जाती है। इसमें, इस रेसिपी में ज़्यादा चीज़ों का इस्तेमाल नहीं है। आपने मूली को पहले कद्दूकश कर लेना है, यानी कि ग्रेट कर लेना है इस तरह से। फिर आपने मूली के पानी को जो है चूल्हे के ऊपर ड्राई कर लेना है, बिल्कुल हल्की आंच पर। इसमें नमक जाएगा हस्बे ज़ायका। सब्ज़ मिर्चें हैं, मैंने ये थोड़ी मोटी मोटी सी क्रश की हुई हैं, ये मैंने इसमें डाली हैं। इसको आपने बिल्कुल ऐसे ही पकाना है, यानी कि बिना ऑयल के। ऑयल जो है आपने जब डालना है वो मैं आपको बता दूंगी। आधा चम्मच जो है मैंने हल्दी का डाला है। अब इससे मैंने साइड इसका पानी देखें किस तरह से निकल रहा है और ये बिल्कुल ड्राई हो जाएगा। पानी हमारा ड्राई हो चुका है। मैंने इसमें एक चम्मच जो है, यानी कि एक टेबल स्पून जो है मैंने ऑयल का डाला और थोड़ी सी उसमें मैंने Red Chilli Flakes साइड पे डाले हैं और उनको थोड़ा सा पका के बाकी मसाले में मैंने इसको मिक्स कर दिया है ताकि इनमें थोड़ा सा भी कच्चापन ना रहे। आपने इस बैटर को जो है ओवर कुक नहीं करना, जस्ट इसके स्पाइसेस को आपने मिक्स करना है और मूली के पानी को आपने ड्राई करना है। लास्ट में आपने इसमें हरा धनिया डाल देना है और अगर आपको अच्छा लगता है खुश्क धनिया तो आप इसमें वो भी डाल सकते हैं। इसमें मैंने एक चुटकी Ajowayn भी डाली थी। आपको अगर पसंद है तो आप डालें, वरना आप इसे स्किप कर दें। बैटर बनके हमारा ठंडा हो चुका है और अब जो है हम इसकी रोटी बनाएंगे। ये रेसिपी बहुत ही सिंपल है, आप भी अपने घर में ट्राई करें, बहुत ही मज़े के पराठे बनते हैं। स्पाइसेस अपनी मर्ज़ी से आप ज़्यादा या कम कर सकते हैं। अगर आपको तीखा खाना अच्छा लगता है, यानी कि ज़्यादा मिर्चें पसंद है, तो आप उसमें मिर्चें और भी ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। और आप सबसे मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट होती है, जो लोग मेरे चैनल पे नए आते हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें, साथ में Bell notification भी ऑन कर लें ताकि आपको मेरी हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पे मिलता रहे। और अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक देते रहा करें। आपके कमेंट्स से मुझे बहुत होप मिलती है, एनकरेजमेंट मिलता है। मेरे चैनल पे आपको हर तरह के कंटेंट मिलेंगे और इंशाल्लाह मैं आपके लिए अच्छी अच्छी रेसिपी लेके आती रहूँगी। छोटी सी वीडियो है, प्लीज़ इसे लास्ट तक देखें।
अगर आपको Oil अच्छा नहीं लगता तो आप इसके ऊपर देसी घी लगा सकते हैं या फिर आप बटर का यूज़ भी कर सकते हैं। इस पराठे के साथ आप अचार की सर्विंग करें, साथ में रायता बना लें और ग्रीन चटनी भी बहुत ही इसके साथ मज़े की लगती है। हमारा Paratha बनके रेडी हो चुका है। देखिए कितना अच्छा बना है और इसमें बैटर पूरी तरह से स्प्रेड हो चुका है। देखें, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखें और मुझे दुआ में याद रखें। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।